क्या आप भी अपने instagram ka password bhul gaye hai? क्या आपको नहीं पता आपके instagram ka password क्या था? तो दोस्तों, आज के इस video me हम बात करने वाले हैं कि instagram ka password kaise pata kare, यानी कि कैसे रीसेट करते हैं instagram ka password. तो दोस्तों, आप इस video को अंत तक जरूर देखना। तो चलो दोस्तों, आज की video शुरू करते हैं। instagram ka password reset करने के लिए सबसे पहले आपको अपनी Instagram आईडी को ओपन कर लेना है, जैसे कि आप देख सकते हो। अभी मैंने इसको ओपन कर लिया है। अभी मैं आपके सामने इसको लॉग आउट कर दूंगा, उसके बाद इसका पासवर्ड भी रीसेट कर दूंगा। उसके लिए पहले मैं अपनी प्रोफाइल में जाऊंगा। प्रोफाइल में जाने के बाद ऊपर थ्री लाइन पे क्लिक करके सेटिंग में जाऊंगा। सेटिंग में जाने के बाद इधर सिंपल से लॉग आउट का ऑप्शन है, उसके ऊपर क्लिक कर दूंगा और लॉग आउट कर दूंगा इधर से। ठीक है, अभी ये लॉग आउट हो रहा है और उसके बाद आपको मैं मेरा पासवर्ड सेट करके बताऊँगा। अभी ये लॉग आउट होने के बाद दोस्तों नीचे आपको एक ऑप्शन मिलेगा फॉरगेट your login details, ठीक है, तो उसके ऊपर क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों मेरा ईमेल आईडी उसने ऑटोमेटिक ले लिया है, इसको पहले तो हम हटा देंगे इधर से। हटाने के बाद मैं आपको एक इन्फॉर्मेशन देना चाहूँगा। अगर आपके पास यूज़र नेम पता है आपको अपने अकाउंट का तो आप यहाँ पर डाल देंगे और लॉगिन कर लेंगे। जीमेल आईडी पता है तो यहाँ पर डाल देंगे, लॉगिन कर लेंगे। फ़ोन नंबर पता है तो यहाँ पर डाल देंगे, लॉगिन कर लेंगे। मैं फ़ोन नंबर डाल के दिखाता हूँ आपको। फ़ोन नंबर में बहुत दिक्कत हो रही है, इसके वजह से काफ़ी लोगों का जम रहा नहीं। नाइन वन, पहले आपको नाइन वन डालना ही पड़ेगा, ठीक है। उसके बाद मैं मेरा फ़ोन नंबर डाल दिया। अभी इसको सिंपल से मैं नेक्स्ट कर दूंगा, ठीक है। अभी ये फाइंड करेगा मेरा आईडी। अभी इसने फाइंड कर लिया है, ऐसा ये बता रहा है, ठीक है। इसके बाद नीचे है सेंड मैसेज, ऊपर है सेंड मेल, ठीक है। इसके ऊपर अगर मैं सेंड मैसेज करता हूँ तो मेरा डिसमिस बता रहा है, मतलब sorry we did not find account, ये अकाउंट ढूंढने में असमर्थ बता रहा है। इसको डिसमिस कर देंगे। मेल पे देखते हैं, मेल पे शायद ट्राई हो जाए। बहुत लोगों के साथ दोस्तों ये दिक्कत हो रही है, तो दोस्तों देख सकते हो नीचे यूजर नॉट फाइंड आ रहा है। उसके बाद आपको कुछ नहीं करना, आपको बैक आना है। दोस्तों video को एंड तक जरूर देखना, मैं आपका पासवर्ड रीसेट करके ही छोड़ूंगा आज। उसके बाद लोडिंग लेगा, ठीक है। अब इधर उसने मेरा फ़ोन नंबर ऑटोमेटिक ले लिया तो इसको हम कैंसिल करेंगे। दोस्तों आपका जो यूज़र नेम रहता है, ठीक है, यूज़र नेम तो आपको इधर डाल देना है। यूज़र नेम अभी मेरा था technical vishal डबल फोर, ठीक है। और उसके बाद यूज़र नेम डालने के बाद सिंपल से नीचे नेक्स्ट कर देंगे। थोड़ा लोडिंग लेगा। दोस्तों video को अंत तक जरूर देखना, क्योंकि उसके बाद हम आपको रीसेट भी करके बताएंगे। अभी हम हमारा अकाउंट फाइंड कर रहे हैं। उसके बाद नीचे दोस्तों आपको सेंड अ मैसेज है, उसके ऊपर क्लिक कर देना है, ठीक है। अभी ये आपके फ़ोन नंबर पे आपको एक कोड भेजेगा और ऑटोमेटिकली डिडक्ट कर लेगा आपका फ़ोन का कोड, ठीक है। तो आपको कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं, सिर्फ आपको इधर वेट करना है। और दोस्तों जैसे ये कंफर्म हो जाएगा तो मैं आपको सेटिंग में से कैसे पासवर्ड रीसेट करते वो भी बताऊंगा, तो आपको इस video को अंत तक जरूर देखना है, ठीक है। अभी दोस्तों देख सकते हो इधर इसने मेरा कोड ले लिया है ऑटोमेटिकली। अभी हम हमारे अकाउंट में आ गए हैं। अभी आपको क्या करना है दोस्तों, सिंपल से आपकी जो प्रोफाइल दिखेगी उसके ऊपर क्लिक कर देना है।
प्रोफाइल के ऊपर क्लिक करने के बाद ऊपर थ्री लाइंस दिखेगी, उसके ऊपर क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों आपको सेटिंग का नीचे एक ऑप्शन दिखेगा, उसके ऊपर क्लिक कर देना है। दोस्तों ये प्रोसेस ध्यान से सीखना आप। उसके बाद आपको इधर सिक्योरिटी का एक ऑप्शन दिखेगा प्राइवेसी के नीचे, उसके ऊपर क्लिक कर देना है। उसके बाद ऊपर सबसे आपका पासवर्ड का ऑप्शन आएगा, उसके ऊपर क्लिक कर देना है। उसके बाद अब ये बोलेगा आपका करंट पासवर्ड। करंट पासवर्ड तो हमें पता नहीं है, हमारे फोन ने ऑटोमेटिक डिटेक्ट करके हमें इस अकाउंट में लाया है। इसके वजह से हम क्या करेंगे, नीचे फॉरगेट पासवर्ड कर देंगे। फॉरगेट पासवर्ड करने के बाद ये अपनी मेल पे, जीमेल पे आपको अपना पासवर्ड रीसेट का एक ये लिंक भेजेगा, ठीक है। ओके कर देना इसको सिंपल से। अभी हमें वेट करना है, Instagram हमारी जीमेल आईडी पे हमको मेल भेजेगा। जैसे कि आप ऊपर देख सकते हो हमें जीमेल भेज दिया है, उसके ऊपर क्लिक कर देंगे हम, ठीक है। तो देख सकते हो दोस्तों ऊपर लिखा हुआ है टाइटल ही रीसेट your password, ठीक है। नीचे भी लिखा है, ये जो ब्लू कलर में है इसके ऊपर क्लिक कर देंगे सिंपल से। उसके बाद आपको क्या करना है, ओपन विथ क्रोम करना है, ठीक है। Instagram नहीं करना, क्रोम करना है। आप पूरी प्रोसेस देखिएगा दोस्तों। अभी इधर आपको पासवर्ड रीसेट करने की लिंक भेज दी है उसने। तो दोस्तों इधर अपना न्यू पासवर्ड रीसेट कर सकते हो और वही पासवर्ड आपको नीचे कंफर्म करना है, ठीक है। पहले हम हमारा पासवर्ड डाल लेते हैं। अभी दोस्तों हमने हमारा पासवर्ड सेट कर दिया है। अभी सिंपल से आपको रीसेट पासवर्ड के ऊपर क्लिक कर देना है, ठीक है। पहले देखेंगे अभी ये रीसेट हो जाएगा, वेट करना पड़ेगा हमें, थोड़ी लोडिंग लेगा, इंटरनेट बहुत स्लो चल रहा है, ठीक है। अभी दोस्तों देख सकते हो हमारा पासवर्ड रीसेट हो चुका है। अभी देख सकते हो दोस्तों हमारा पासवर्ड इधर रीसेट हो चुका है। अभी आपको क्या करना है, ये हमारा गूगल क्रोम पे ओपन है, ठीक है। तो हम क्या कर देंगे, इधर से डायरेक्ट बाहर आ जाएंगे। बाहर आने के बाद आपको Instagram ऐप को ओपन करना है, ठीक है। इधर से कैंसिल कर देंगे इसको। अभी हमने हमारा पासवर्ड रीसेट कर लिया है। ये क्या बोल रहा है, you been log out, ठीक है, ओके कर देंगे। अभी इधर हमारा यूजर नेम ऑटोमेटिक आ गया है। अभी इधर हम हमारा पासवर्ड डाल देंगे। अभी दोस्तों हमने हमारा यहाँ पर पासवर्ड डाल दिया है। अभी हम सिंपल से लॉगिन कर लेंगे। जैसे कि आप देख सकते हो स्क्रीन पर हमने हमारा पासवर्ड सेट कर लिया है। सिंपल से लॉगिन के ऊपर क्लिक कर देंगे। अभी ये लॉगिन हो जाएगा, वेट करना पड़ेगा। दोस्तों देख सकते हो हमने हमारा पासवर्ड रीसेट कर लिया है। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको ये video पसंद आया होगा। अगर पसंद आता है तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना और हमारे इस video को लाइक भी कर देना।